हेलो, आज इस वीडियो में हम सीखेंगे अपनी फैमिली के बारे में हमारी फैमिली में जो भी वेमबर्स होते हैं, उनको इंगलिश में क्या कहते हैं, ये हम इस वीडियो में सीखने जा रहे हैं तो चलिए देखते हैं, इस वीडियो में सब से पहले हम देखते हैं, कि ममी कहां पर है, ये ममी है, ममी को क्या कहते हैं, मदर, क्या कहते हैं, मदर, आपकी ममी है आपकी ममी क्या है, आपकी मदर है तो चलिए पापा को देखते है, ये पापा है ठीके, और पापा को क्या कहते है, पापा को कहते है, फादर क्या कहते है, फादर अब जो आपकी बहन है, उसको क्या कहते है, बहन को कहते है, सिस्टर यह सिस्तर है यहाँ पर और आप देखते हैं कि जो दादा जी होते हैं उनको क्या कहते हैं तो देखो यह दादा जी है ना इनोने स्टिक ले रखिए यह दादा जी है और दादा जी के बाद इनको क्या कहते हैं ग्रेंड फादर क्या कहते हैं इनको ग्रेंड फादर आप हम जानेंगे के दादी जी को क्या कहते हैं और दादी जी कौन सी है इसमें ये दादी जी है दादी जी को कहते हैं ग्रेंड मदर और अब जो आपके अंकल होते हैं उनको क्या कहते हैं ये हैं अंकल यानिके चाचा ज री या ताउजी और जो चाची होती हैं Tाइजी होती है उनको क्या किए आन्टी ये आन्टी है और इसके बाद हम देखते हैं जो अंकल और अउंटी का बेटा होता है तो वह आपका ब्रदर हुआना उसको कहते हैं कजन ब्रदर और जो उनकी बेटी हुई वो कौन होती है कजन सिस्टर यह कजन सिस्टर और यह कौन है भई यह है ब्रदर कर कजन ब्रदर तो two कजन ब्रदर है इसमें और यह हैं आपको तो पता चलिए ना चलिए एक बाद रिवाइज करते हैं फादर मदर ग्रैंड मदर ग्रैंड फादर सिस्टर कजन ब्रदर यह आप खुद हैं मैसेल्फ यह अंकल है और यह आंटी है और यह है कजन सिस्टर और यह है कजन ब्रदर अवियाद रखने आपको और इसी तरीके से आपको बोलना है वीडियो पसंद आईए न तो आप इसको जरूर ही सब्सक्राइब करें आपको